नाइकी के ऐसे जूते जोकी इनसान की खून से बनी है और एक असली और एक नकली आइफोन में फर्क क्या होता है एक ऐसी लेटी जो अपनी हट अपनी बैक पैक में रखते है लेकिन कैसे जानने के लिए वीडियो को एन तक देखिए नमबर वन ऐसा कौन सा फोन था जिसने सबसे पहले सलाइट टो अनलग फीचर इंटर्डूश किया वो फोन है नियो नौट एन आईए हाई यह दुनिया का सबसे पहला फोन है जिसने यह फीचर लाया था नमबर टू यह इस दुनिया का एक लौता वाइट जिराफ है और यह सेफ रखने के लिए केनिया गौवर्मेंट ने इसके साथ जीपी स्टैकर भी लगा दिया ताकि कोई शिकार ही इसका शिकार ना कर पाए और यह बीटूफुल वाइट जिराफ फिलहाल केनिया में ही है नमबर त्री, स्टीफेन वाल्चार एक फेमस आर्टिस्ट है जिन्हें उनकी बहतरन आर्ट स्किल के लिए जाना जाता है एक बार इन्होंने पूरी नियुवर्क सिटी का टॉप भीव अपने पेंट से ही बना दिया था और वो भी 20 मिनिट के हेलिकॉप्टर राइट के ब पर पर स्बहेय के से सबकुछ याद रहता है पर स्बाख का मानना है कि सुभा कर बेटर होता है रात को परना क्योंकि रात कूण परने के बाद वाली नीज evident उस पढ़ाय को याद रखने के लिए बहुत ज्यादा बाद। पैसा हो तो लोग क्या क्या नहीं करते ये फैक्ट देखने के बाद आप भी शायद यही कहोगे Microsoft के CEO Bill Gates के घर पे बड़ा सा Bill periodic table जा पर सभी elements के sample रखे हुए है और Bill Gates के पास इतनी farmland है कि उन्हें अगर एक किया जाए तो दूसरा Hong Kong बन जाएगा आप सोच रहे हो लोग आजकल कैसे कैसे hairstyle रखते हैं बालों के साथ कुछ भी करते हैं लेकिन इस इंसान को देखो ये है 1998 की एक photo ये लर्का अपनी मुआफ हैरस्टाइल को ठीक रखने के लिए अपनी ही गारी की उपर की हिस्सों को इन्होंने निकाल दिया साथन शू एक ऐसी शू है जिसके यार बबल में उस company की एक employee की एक बुंत खुन है ये शू मार्केट में धूमाचा दिया था और रिलीज होने की एक मिनिट में सारे शू बिग गाये थे और नाइकी इससे इंपरेज होके और भी बहुत सारी pieces बननने के लिए सोच रहे है बहुत से ऐसी qualities है जो इसे बाकी phone से काफी अलग बनाती है और इसलिए लोग iPhone के दिबान है और iPhone को पाने के लिए अगर आपने किसी इंट्रागम pages को follow करके रखा है तो अब भी उससे unfollow कर दो क्यूंकि वो कम दब में iPhone देते तो है लिकिन वो iPhone का clone होता है रियल iPhone नहीं ऐसी phone खरिदने से पहले आप उस iPhone की IMEI code को जार्च लो उसको चेक कर लो क्यूंकि उस phone में third party application और software होता है जो कि आपकी data privacy के लिए बहुत ही ज्यादा खड़ाब है अगर आप इस वीडियो को देखे हो तो चल को सब्सक्राइब जरू कर लिजे वरना मेरा क्या मैं तो हलोज ऐसे मज़दार वीडियो को अपलोड करते हो YouTube पर कहीं आप मेरी वीडियो को मिसना कर जाओ अब तुम्हारा mobile तुम्हारा अंग उठा तुम्हीं decide कर लो ऐसे दर वीडियो को आगे चल कर देखना है या नहीं